हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग दोस्तो इस लॉगड़ॉन में फसे अब हमें काफी दिन हो गए है और इस सफर में हमारा किसी ने सबसे ज्यादा साथ देकर हमें सेफ रखा है तो वो है हमारा प्यारा अपना घर दोस्तो आज अल्फा टेक एजडी लॉट आया है एक ऐसे वीडियो के साथ जहां आप एक से बढ़कर एक फोम डेकोरेशन और रिनोवेशन आइडियास देखने वाले हैं और साथ ही में हम कुछ ऐसे फरनिचर और गैजर्स को भी देखेंगे जो छोटे से गर में भी फिट ह हो जाते हैं और आपकी काफी सारी स्पेस सेविंग भी करेंगे तो तयार हो जाएए इस मज़ेदार सफर के लिए और साथ ही लाइक बटन को भी दबाईए दोस्तो ऐसे इमेजिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर करें और बैल एकन को भी दबाईए दोस्तो तो नमबर बन पर है यह सूपर स्पेस पेरिंग फर नीजर आइडियाज जो किसी छोटे से घर को वेल फर्मिश्ट कर सकती है और लगवाख सारे अमिनिटीज को फिट कर सकती है यह देखकर आप डेफिनेटली हैरान हो जाएंगे कर दोस्तों कर दोस्तों कर सकती है अब नमबर दो पर है क्रियो ग्लास डिजाइंड दोस्तों हमारे लीस्ट में आगे है यह अमेजिंग ग्लास डिजाइंड जो आपके किचिन में इस नई जान बर देगा और खाना पकाने के काम को और भी मज़ेदार बना देगा दोस्तों यह क्रियो ग्लास का इंस्टोलेशन बहुत ही आसाम होने के साथ साथ आल्ट्रा क्लास्टी और रिच भी लगता है जो डेफिनेटली आपके गर आएं महमानों को इंप्रेस कर देगा दोस्तों अब नमबर तीन पर है लोटो फरनिशर आगे हमारे पास है यह सूपर सेविंग सोफा कम डुपलेक्स बेड जो छोटे स्पेस में आपके बहुत सारी स्पेस बचाएगा और साथ ही नेक्स लेवल के कमफर्ट भी प्रोवाइड करेगा सो जस्ट हैव लुक दोस्तों अब नमबर चार पर है कनवर्टेबल सोफा अब सोफा कम डुपलेक्स बेट के बाद है यह कनवर्टेबल सोफा जिससे आप जब चाहे तर सिंगल सीटर डबल या त्री सीटर में बदल सकते हैं जो आपके घर के लिए काफी ज़्यादा आइडियल साबित हो सकता है तो फ्रेंज कम हैव लुक दोस्तों अब नमबर पांच पर है नेपोलियन फाइरप्लेश दोस्तों आगे हमारे वीडियो में रैंक करता है यह एक्स्ट्रेंडी कूल और अमेजिंग फाइरप्लेश जोकी एक नेक्स लेवल ऑफ क्लास लाता है दोस्तों यह अमेजिंग फाइरप्लेश का इंस्ट्रेशन काफी ज्यादा आसान है और इसमें मैनुवेली आपको कोई काम नहीं करना पड़ता इससे प्लेन भी गैस के तुरू आते है जो मशीन स्ट्रेंग में होते है और आप साथ ही इसे रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं कलर्स चेंज कर सकते हैं और ये वाक कही वर्थ माइन साबित हो सकता है साथ ही आप अगर अपने घर पर कोई पार्टी तो करते हैं या गैदरिंग रखते हैं तो ये पायर प्लेस आपके गैस को डेफिनेटली इंप्रेस कर देगा दोस्तो अब नंबर चे पर है इंपरेटर वाक्स दोस्तो ये आगे हमारे लीस पर है एक मोडन और एडवांस टेकनलोजी लेज ये चेर जिसके साथ मॉनिटर्स और कंट्रोलिंग प्री इंस्टॉल्ड है ये गैजट गेमर्स के लिए एक पॉफित सपना हो सकता है इतना ही नहीं तो ये चेर वीजूल्स के हिसाब से अजज़्च होकर आपको नेश लेवल आप ट्रेडी एक्स्पिरियंस भी दे सकता है जो वाक्त ही में एक अमेजिंग एक्स्पिरियंस है मैं एक अज़ून। का बार अब नमबर साथ पर है कोलर बाट टॉब दोस्तो आगे लीस्ट में है ये मॉडर्ण और स्पेस सेरिंग वाट टॉब दोस्तो ये और बाट टॉब की तरहा स्पेस कंजिमिंग और हार्ट टॉ मेंटेन बिलकुल नहीं है और आपके बाट रूब में आसानी से फिट हो सकता है साथ ही ये बाट टॉब कहीं सारे मॉडल फीचर और टेक्नॉलिज स्टिलेज है जैसे बाबल मेंसेज, रिलाइस मोड और वे कहीं वहुत सारे पीचर तो ये देफिनेटली वर्ट बाइन है कर दोर आपके बाट तो अब नमबर आठ पर है आठिफिशियल लॉन दोस्तों बहुत सारे लोगों को सपना होता है कि घर के सामने एक खुला मैदान हो और जहां चारो और घास हो और वो वाफ पर जा सके तो दोस्तों किसी भी वज़ा से अगर आपका ये सपना पूरा नहीं हो रहा तो ये आर्टिफिशियल लॉन आपके लिए ही है जहां बस कुछ एज़ी स्टेफ्स में आप आपके कॉंक्रेट पैसेज ये मिट्टी के बरामदे को एक घास के लॉन में बदर सकते हैं जो की ओरिजनल से भी ज़्यादा खुबसूरत है बहुत खुबसूरत है और हमारे वीडियो का लास्ट बटन और दली सेडमेंट है ये अमीजिंग स्टेरकेश जो रिमोट से कंट्रूल किया जा सकता है जो किसी भी फ्लोर को कनेक्ट बड़े आसानी से कर लेता है और साथ ही काफ़ी कमपटेबल भी है दोस्तो इतना ही नहीं तो इसे रिसाइटिंग मोड पर लाकर बुक शेल्ट की तरह भी यूज़ कर सकते है या किसी ड्रॉवर की तरह और बस एक मिट में इसे फिर से सीडियों में बदना जा सकता है है ना बहुत बड़िया प्रड़क्ट दोस्तो वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइट तो बनती है बोस